महर्षि, बाल्यकाल से ही हमारी अध्यात्म में रुचि रही है। हमने दर्शन के अनेक ग्रंथों का अध्ययन किया है। वेदांत ने हमें आकर्षित किया है, इसलिए हम उपनिषद, योग वाशिष्ठ, भगवद गीता आदि पढ़ते हैं। हम ध्यान का भी अभ्यास करते हैं, किंतु हमारे ध्यान में कुछ प्रगति नहीं है। हम नहीं जानते कि साक्षात्कार कैसे करें। क्या आप कृपा करके हमें साक्षात्कार करने में सहायता देंगे? क्या आप बता सकते हैं कि हमारी ध्यान में प्रगति कैसे हो? तुम किस प्रकार ध्यान करते हो? मैं स्वयं से प्रश्न करता हूं कि मैं कौन हूं। देह के भाव को दूर करता हूं कि मैं देह नहीं हूं, मैं श्वास नहीं हूं, मैं मन नहीं हूं, पर इससे आगे मैं नहीं बढ़ पाता। ठीक है, बुद्धि की पहुंच यहीं तक है। तुम्हारी प्रक्रिया केवल बौद्धिक है। वास्तव में सारे धर्मशास्त्र साधक को सत्य का ज्ञान कराने के लिए केवल मार्गदर्शन हेतु इस प्रक्रिया का निर्देश करते हैं। सत्य का प्रत्यक्ष दर्शन नहीं कराया जा सकता, अतः यह बौद्धिक प्रक्रिया बताई गई है। तुम देखो, जो समस्त अनात्म का निरसन करता है वह अपने मैं का निरसन करने में असमर्थ है। मैं यह नहीं हूं अथवा मैं वह हूं कहने के लिए मैं तो होगा ही। यह मैं केवल अहंकार अथवा मैं भाव है। इस अहम भाव का उदय होने से अन्य सब संकल्पों का उदय होता है, इसलिए मैं भाव ही संकल्पों का मूल है। यदि इस मूल को उखाड़ दें तो अन्य सब उसी समय निर्मूल हो जाएंगे, न मन बचेगा न विचार। इस हेतु मूल मैं को खोजो, स्वयं से प्रश्न करो मैं कौन हूं, इसके स्रोत को खोजो, तब यह सब नष्ट होकर शुद्ध आत्मा अवशेष रहेगी। महर्षि, इसे कैसे करें? मैं सदैव है, गहन निद्रा में, स्वप्न में तथा जागृति में, सुषुप्ति में भी वही है जो इस समय बोल रहा है। मैं की भावना सदैव विद्यमान रहती है, अन्यथा क्या तुम अपने अस्तित्व से इनकार करते हो? तुम नहीं करते हो। तुम कहते हो मैं हूं, बस पता लगाओ मैं कौन है। महर्षि अब भी नहीं समझा, आप जो मैं कह रहे हैं वह कौन सा मैं है, मैं नहीं जानता। क्या आपका गलत मैं ही मैं है? इस गलत मैं को कैसे निकालें?
मिथ्या मैं के हटाने की आवश्यकता नहीं है। मैं स्वयं का कैसे निरसन करेगा? तुम्हें केवल इसका स्रोत जानकर वहीं स्थिर रहना है। तुम्हारा प्रयास यहीं तक है। तत्पश्चात अपरिमित स्वयं की चिंता कर लेगा। वहां तुम असहाय हो, कोई भी प्रयास वहां पहुंच नहीं सकता। यदि मैं सदैव हूं, अभी एवं यहां हूं, तो मुझे इसकी अनुभूति क्यों नहीं होती महर्षि? यही तो कौन कहता है उसकी अनुभूति नहीं होती? क्या सत्य मैं ऐसा कहता है, अथवा जो झूठ मैं है ये कहता है? इसकी परीक्षा करो, तुम जानोगे जो ये कहता है कि उसकी अनुभूति नहीं होती वह मिथ्या मैं है। मिथ्या मैं ही तो बाधा है। इसका हटाना आवश्यक है जिससे कि सत्य मैं प्रकाशित हो, वो छुपा ना रहे। यह भावना कि मैंने साक्षात्कार नहीं किया है, साक्षात्कार में बाधक है। वास्तव में साक्षात्कार पहले से ही है, कुछ अधिक साक्षात्कार नया नहीं करना है, अन्यथा साक्षात्कार नवीन हो जाएगा जो पहले से नहीं था और जो बाद में होगा। जिसका जन्म है उसका अंत भी तो है। यदि साक्षात्कार नित्य नहीं है तो यह प्राप्त करने के योग्य नहीं है। इसलिए हम जिसकी खोज कर रहे हैं वह कोई नवीन होने वाली घटना नहीं है। यह केवल वह है जो नित्य है, परंतु बाधाओं के कारण उसकी अभी जानकारी नहीं हो रही है। हम उसकी खोज कर रहे हैं। हमें केवल बाधा को हटाना है। जो नित्य है वह अविद्या के कारण ऐसा प्रतीत नहीं होता। अविद्या ही तो बाधा है। इस अज्ञान को दूर कर दो, सब ठीक हो जाएगा। अविद्या एवं अहम भाव एक ही है। इसके मूल की खोज करोगे तो इसका लोप हो जाएगा। अहम भाव जीवनी शक्ति के समान है, जो यद्यपि स्वयं प्रत्यक्ष नहीं है, देह के साथ उदय होता है, वृद्धि को प्राप्त होता है तथा देह के साथ लुप्त हो जाता है। देह का भान ही मिथ्या मैं है। इस देह भाव को त्याग दो। यह मैं के स्रोत के खोजने से होगा। देह नहीं कहती कि मैं हूं, मैं देह हूं, ऐसा तुम कहते हो। यह मैं कौन है, इसकी खोज करो। इसके मूल की खोज करने से इसका लोप हो जाएगा।
तो महर्षि, क्या उसके बाद आनंद होगा? आनंद तथा चैतन्य का बोध समवर्ती है, एक काल में होगा। उस आनंद के अस्तित्व की नित्यता की सर्वयुक्तियां आनंद के लिए भी प्रयुक्त होती हैं। आनंद तुम्हारा स्वरूप है। अविद्या ने उस आनंद को गुप्त कर दिया है। अविद्या को हटाकर आनंद को मुक्त होने दो। महर्षि, क्या हमें जगत, जीव तथा ईश्वर के मूल तत्व सत्यता की खोज नहीं करनी चाहिए? ये सब मैं की कल्पनाएं हैं। ये सब अहम भाव के उद्भव के बाद उदय होती हैं। क्या तुमने अपनी गहन निद्रा में इनके विषय में विचार किया था? गहन निद्रा में तुम थे तथा वही तुम अब बोल रहे हो। यदि वे यथार्थ होती तो क्या वे सुषुप्ति में भी नहीं होती? ये केवल अहम भाव पर आधारित है। फिर क्या जगत तुमसे कहता है कि मैं जगत हूं? क्या देह कहती है कि मैं देह हूं? तुम कहते हो यह जगत है, यह देह है, इत्यादि सब बातें तुम बोलते हो। इस प्रकार ये केवल तुम्हारी कल्पनाएं हैं। तुम कौन हो खोज लो और तब तुम्हारे सारे संशयों का अंत हो जाएगा। महर्षि, साक्षात्कार के उपरांत देह का क्या होता है? यह रहती है या नहीं? हम ज्ञानी पुरुषों को अन्य लोगों के समान कार्य करते तो देखते हैं। यह प्रश्न अभी नहीं उठता। यदि आवश्यक हो तो साक्षात्कार के पश्चात यह प्रश्न करो। पहले साक्षात्कार की तरफ ध्यान दो। जहां तक ज्ञानी व्यक्तियों का संबंध है, उन्हें स्वयं की चिंता करने दो। तुम उनकी चिंता क्यों करते हो? वे अपनी चिंता स्वयं कर लेंगे। अपने आपे को खोजो। वास्तव में साक्षात्कार के पश्चात देह तथा अन्य सर्व आत्मा से पृथक भासित नहीं होगा। महर्षि, नित्य सच्चिदानंद होते हुए ईश्वर हमें कठिनाइयों में क्यों रखते हैं? उन्होंने हमें उत्पन्न ही क्यों किया? क्या ईश्वर आकर तुमसे कहता है कि उसने तुम्हें कठिनाइयों में रखा है? यह तुम हो जो ऐसा कहते हो। यह मिथ्या मैं जो अहंकार है वही कहता है। यदि यह लुप्त हो जाए तो यह कहने वाला कोई नहीं होगा कि ईश्वर ने इसकी तथा उसकी सृष्टि की है। जो है वह यह भी नहीं कहता मैं हूं, क्योंकि क्या कभी ऐसा संशय उत्पन्न होता है कि मैं नहीं हूं? ऐसी स्थिति में ही व्यक्ति स्वयं को याद दिला सकता है मैं मनुष्य हूं। ऐसा कोई नहीं करता। इसके विपरीत यदि यह संशय हो जाए कि वह गाय या भैंस है तो उसे स्वयं को स्मरण कराना होगा कि वह गाय आदि नहीं है, परंतु मैं मनुष्य हूं। ऐसा कभी नहीं होगा। इसी प्रकार अपने निजी अस्तित्व तथा साक्षात्कार के बारे में जानो, अपने मैं की खोज करो। जब तुम अपने मैं की खोज करोगे तब तुम्हारी साक्षात्कार में प्रगति होगी, तुम्हारे ध्यान में निरंतरता बनेगी। ये सब दर्शन उपनिषद सारे बुद्धि तक ही सीमित हैं। तुम्हारा प्रयास तुम्हें उस परमात्मा तक पहुंचा देगा।